नमस्कार, स्वागत है आपका Bihari news में। मैं रत्न सेन भारती। आज हम बात करेंगे पंचायत चुनाव के एक नए अपडेट के बारे में। यह जो नया अपडेट है वो नामांकन को लेकर निर्वाचन आयोग की तरफ से जारी किया गया है। बिहार में इस साल होने वाले पंचायत चुनाव को लेकर तैयारियां तेज हो गई है। बिहार में पंचायत चुनाव में प्रत्याशियों के साथ साथ अब प्रस्तावक नामांकन के समय मान्य होंगे। राज्य निर्वाचन आयोग ने नामांकन को लेकर जारी निर्देश के तहत कोरोना से बचाव को लेकर सही प्रकार के एहतियात बरतने पर जोर दिया है। आयोग की माने तो प्रत्याशी एवं उनके प्रस्तावक के लिए मास्क पहनना अनिवार्य होगा। इसके साथ ही साथ आयोग ने नामांकन के लिए जाने वाले प्रत्याशियों के लिए एक ही वाहन का इस्तेमाल की अनुमति प्रदान की है। एक से अधिक वाहन के साथ जाने की अनुमति प्रदान नहीं की गई है। इसके साथ साथ यह भी कहा गया है कि निर्वाची पदाधिकारी के कक्ष में पर्याप्त जगह होना चाहिए। राज्य के सभी जिलों के लिए जारी दिशा निर्देश के तहत आयोग ने नामांकन, नामांकन पत्रों की जांच एवं प्रतीक आवंटन के दौरान निर्वाची पदाधिकारी के कमरे में सामाजिक दूरी का पालन सुनिश्चित करना, ये बात जो है नई गाइडलाइन के तहत कही गई है। आयोग की माने तो निर्वाची पदाधिकारी संभावित उम्मीदवारों के लिए अलग से पहले ही नामांकन का समय भी निर्धारित कर सकते हैं। निर्वाची पदाधिकारी के कक्ष में सामाजिक दूरी का पालन सुनिश्चित करने के लिए दो गज की दूरी रखी जाएगी। निर्वाची पदाधिकारी के कक्ष में बाह्य थर्मल स्कैनिंग, हैंड सैनिटाइजर, साबुन व पानी इत्यादि की व्यवस्था की जाएगी। इसके साथ ही साथ उनके उपयोग के लिए डेडिकेटेड कर्मी भी प्रतिनियुक्ति वहां पे की जाएगी। वहां पे कोविड नाइन्टीन से बचाव और क्या करें क्या ना करें, इसके संबंधित पोस्टर व बैनर भी लगाए जाएंगे। आयोग ने सभी जिलों के जिलाधिकारी सह जिला निर्वाचन पदाधिकारी को निर्देश दिया है कि सभी निर्वाची पदाधिकारियों के कार्यालय के पास पर्याप्त जगह वाले बड़े हॉल की व्यवस्था की जाए। इस हॉल का उपयोग प्रत्याशी एवं उनके प्रस्तावकों की प्रतीक्षा करने के लिए होगा। हालांकि आयोग ने कहा है कि प्रतीक आवंटन के दौरान निर्वाची पदाधिकारी के समक्ष केवल उम्मीदवार या उनके अधिकृत एजेंट ही जाने की अनुमति दी जाएगी। आयोग की तरफ से जारी अपडेट के अनुसार इस बार कोरोना महामारी के कारण ऑनलाइन नामांकन की भी सुविधा दी गई है। ऑनलाइन नामांकन के बाद उनका प्रिंट निकालकर उसे प्रारूप छह में निर्वाची पदाधिकारी द्वारा जारी सूचना में बताए गए स्थान पर नामांकन दाखिल करना होगा। आयोग के अनुसार जहां तक संभव हो चुनाव से जुड़े पदाधिकारी एवं कर्मियों के लिए प्रशिक्षण की व्यवस्था प्राथमिकता के आधार पर ऑनलाइन किया जा सकता है। आयोग के निर्देश दिया है कि जिला निर्वाची पदाधिकारी, पंचायत एवं निर्वाची पदाधिकारी वैसे कर्मियों के बदलाव की व्यवस्था सुरक्षित श्रेणी के कर्मियों से करेंगे जिनमें कोरोना के लक्षण दिखाई देगा। आपको बता दें कि बिहार में पंचायत चुनाव को लेकर आम जनता से लेकर उम्मीदवारों के मन में यही चल रहा है कि कब पंचायत चुनाव को लेकर अधिसूचना जारी की जाती है। आपको बता दें कि बिहार में इस साल के शुरुआत में ही पंचायत चुनाव कराने को लेकर बात चली थी, लेकिन E V M को लेकर राज्य निर्वाचन आयोग और निर्वाचन आयोग के बीच में लंबे समय तक टकराव की स्थिति रही। बाद में जब दोनों के बीच में सहमति बनी तो प्रदेश में कोरोना की दूसरी लहर ने दस्तक दे दी थी। ऐसे में पंचायत चुनाव को छह महीने के लिए आगे बढ़ा दिया गया और इस दौरान परामर्शी समिति का गठन कर दिया गया। इसमें अधिकारियों को पंचायत में हो रहे विकास कार्यों की देखरेख की जिम्मेवारी दी गई। हालांकि अब जब प्रदेश में कोरोना के मामलों में कमी आई है तो प्रदेश में बाढ़ का खतरा मंडरा रहा है। बरसात का महीना शुरू हो जाने के कारण बिहार में खासकर उत्तर बिहार का ज़्यादातर हिस्सा बाढ़ की चपेट में रहता है। ऐसे में अब जब आयोग के सामने यह चुनौती है कि कोरोना और बाढ़ को ध्यान में रखते हुए पंचायत चुनाव को वो कैसे संपन्न कराए। तो ये थी पंचायत चुनाव में नामांकन को लेकर जो है निर्वाचन आयोग की तरफ से गाइडलाइन जारी की गई है। बिहार और बिहार से जुड़ी हुई और भी ऐसे ही खबरों के लिए बने रहें Bihari news के साथ। मुझे दीजिए इजाज़त, धन्यवाद।